पुंछ जिले में एक पागल कुत्ते के हमले में चार स्कूली बच्चे और महिलाओं समेत 12 लोग घायल हो गए। ये घटना सीमावर्ती जिले के मेंढर शहर में हुई। जानकारी के अनुसार घायलों में कुछ प्रवासी मजदूर भी शामिल हैं। उप जिला अस्पताल के एक डॉक्टर ने कहा कि कुत्ते के काटने के कुल 12 मामले सामने आए, जिनमें तीन लोग गंभीर रूप से घायल हैं। डॉक्टर ने कहा कि सभी घायलों को रेबीज रोधी टीके लगाए गए हैं और गंभीर रूप से काटने वाले तीन लोगों को निगरानी के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना के बाद जब कुत्ते ने एक स्कूल में घुसने का प्रयास किया तो स्थानीय निवासियों ने उसे मार डाला। जिला चुनाव अधिकारी पुलवामा डॉक्टर बशारत कयूम ने कहा कि जिले में आगामी विधानसभा चुनाव की सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं और जिले में नामांकन पत्र भरने की प्रक्रिया शुरू हो गई है, क्योंकि जिले में 18 सितंबर को पहले चरण में विधानसभा चुनाव होने हैं। सामुदायिक कल्याण के लिए समर्पित भारतीय सेना ने गुर्रेज के अलग अलग क्षेत्रों में लोगों के लिए मेडिकल कैंप लगाया। इस पहल का लक्ष्य समाज के कमजोर वर्ग को लक्षित करना था, जो भौगोलिक अलगाव और चिकित्सा सुविधाओं की कमी से प्रभावित है। इसका उद्देश्य स्थानीय लोगों को उनकी बुनियादी स्वास्थ्य समस्याओं का समाधान करके और प्रभावित लोगों को आवश्यक स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करके मुफ्त चिकित्सा कवर प्रदान करना था। लोगों ने इस आयोजन के लिए भारतीय सेना का शुक्रिया अदा किया और भविष्य में इस तरह के आयोजन की उम्मीद जताई। Jammu and Kashmir National Panthers Party Bhim विधानसभा चुनाव के लिए तैयार है और हर सीट पर अपने उम्मीदवार खड़े करेगी। पार्टी अध्यक्ष विलक्षण सिंह ने एक पत्रकार वार्ता कर इसकी जानकारी दी और उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की। विलक्षण सिंह ने इस मौके पर कहा कि पार्टी सत्ता में आने पर Jammu Kashmir के लोगों के हित के लिए काम करेगी। उन्होंने अपना घोषणा पत्र भी जारी किया। कांग्रेस के नए प्रदेश अध्यक्ष तारिक अहमद कारा पदभार संभालने के बाद जम्मू पहुंचे, जहां उनका कार्यकर्ताओं ने भव्य स्वागत किया। जम्मू पहुंचते ही उन्होंने केंद्र सरकार पर निशाना साधा और कहा कि वो सरकार की एंटी पीपल पॉलिसी के खिलाफ आवाज उठाएंगे और इस लड़ाई में जो भी उनके साथ आना चाहता है उसका स्वागत करते हैं। दिल्ली पुलिस ने कहा कि राष्ट्रीय राजधानी के विभिन्न शॉपिंग मॉल को बम से उड़ाने की धमकी भरा मेल मिला था। दिल्ली पुलिस के मुताबिक Chanakya mall, Select City Walk, Ambience mall, DLF, Cinepolis, Pacific mall, Primes hospital और यूनिटी ग्रुप को धमकी भरा मेल मिला, जिसमें कहा गया कुछ घंटों में विस्फोटक फट जाएगा। सूचना मिलने के तुरंत बाद दिल्ली पुलिस ने जांच शुरू की। मौके पर बम निरोधक दस्ता और दमकल की गाड़ियां पहुंच गई, लेकिन कोई बम नहीं मिला। केंद्रीय कार्मिक मंत्री जितेंद्र सिंह ने यूपीएससी के अध्यक्ष को चिट्ठी लिखी है। मंत्री ने यूपीएससी की तरफ से सीधी भर्ती से जुड़े विज्ञापन को रद्द करने के लिए कहा है। जितेंद्र सिंह ने चिट्ठी में कहा है कि सैद्धांतिक तौर पर सीधी भर्ती की अवधारणा का समर्थन 2005 में गठित प्रशासनिक सुधार आयोग की तरफ से किया गया था, जिसकी अध्यक्षता वीरप्पा मोइली की तरफ से की गई थी। हालांकि लेटरल एंट्री को लेकर कई हाई प्रोफाइल मामले सामने आए हैं।
कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में ट्रेनी डॉक्टर से दुष्कर्म हत्या के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई शुरू कर दी है। शीर्ष अदालत ने जूनियर डॉक्टर की दुष्कर्म के बाद हत्या और अस्पताल में तोड़फोड़ के मामले पर स्वतः संज्ञान लिया। मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ में न्यायमूर्ति जेबी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा शामिल रहे। बेंच ने इस मामले में पीड़िता की पहचान उजागर होने पर चिंता ज़ाहिर की, साथ ही केस में पुलिस जाँच से लेकर आरजीकर मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल संदीप घोष की भूमिका तक पर सवाल उठाए। कोर्ट ने मामले में आठ सदस्यीय टास्क फोर्स के गठन का फैसला किया। बांडीपुरा ज़िले के शुलवत सुंबल इलाके में कश्मीर टीबिया कॉलेज के छात्रों और कर्मचारियों ने कॉलेज परिसर में विरोध प्रदर्शन किया और कोलकाता के आरजीकर कॉलेज में हुई हत्या मामले पर गहरा दुख व्यक्त किया। प्रदर्शनकारियों ने इस मामले में कार्रवाई की मांग की। उधर गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जम्मू में भी कोलकाता के आरजीकर मेडिकल मेडिकल कॉलेज में हुए हत्या और दुष्कर्म मामले के खिलाफ प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारियों ने इस घटना के खिलाफ विरोध जताया और मामले में कड़ी कार्रवाई की मांग की।